आज हम एक चोर के शातिर दिमाग के बात करेंगे तो आप लोग जान करके पैर तले जमीन खिसक जाएंगे। जी हाँ, आज एक चोर ने ऐसा कारनामा कर दिया है जो आप जानते ही आप लोगों को कहीं ना कहीं सोच में पड़ जाएंगे। तो हम दिखाने का प्रयास करेंगे चोर ने ऐसा क्या काम कर दिया कि आप लोग देखते ही सोच नहीं सकते हैं, बिलीव नहीं कर सकते हैं। तो जी इस वीडियो में आप लोग बने रहिए, हम दिखाने का प्रयास कर रहे हैं। तो आप देख सकते हैं हमारे जो पीछे ये दो दो ड्राम है, आखिर इस ड्राम में क्या है पूरी जानकारी आपको देंगे। पूरा वीडियो आप देखिएगा तो समझ में आ जाएंगे आखिरकार ये दो दो ड्राम रखे हुए इस जगह पे आप देख सकते हैं, इस ड्राम में क्या है पूरी कहानी पूरी सच्चाई आपके साथ आपको बताएंगे। तो बनिए, पहले हमारे पीछे आप देख सकते हैं ये ट्रांसफार्मर है जो कि हम लोग बिजली आते हैं, घर में पंखा चलते हैं, बड़ी आराम से एसी में सोते हैं, पंखे में सोते हैं। लेकिन यहाँ के स्थानीय लोग जो है अभी इस पूरा कड़कड़ाते हुए धूप में अभी पंखा का हवा नहीं खा पा रहे हैं, पूरा गर्मी से परेशान है। आखिर क्यों परेशान है पूरा सच्चाई बताएंगे। इस ट्रांसफार्मर आप देख सकते हैं ये जो पाइप लगा हुआ है, चोर ने ऐसा काम किया है जो हम लोग सोच भी नहीं सकते हैं। ये पाइप लगा करके जितना ट्रांसफार्मर से तेल होता है उसको निकाल लिया गया है। इस ये देख सकते हैं ड्राम जो है, इस ड्राम में पूरा का पूरा भरे हुए तेल है। ये ट्रांसफार्मर में जो तेल लगता है, जी आप लोगों को पता भी नहीं होगा तो बता दें कि ट्रांसफार्मर में तेल के बाद ही चलता है, बहुत सारे आदमी को पता नहीं होगा। तो ये ट्रांसफार्मर का तेल है जो बिजली तेल जिसको हम लोग कहते हैं। तो यहाँ पे दो दो पड़ा हुआ है। चोर ने इसको क्यों छोड़ करके भाग जाते हैं तो ये पूरी सच्चाई यहाँ के स्थानीय लोग बताएंगे। जो चोर इनको चोरी करने आए थे आखिरकार उस छोड़ के इस तेल को क्यों फरार हो जाते हैं। तो आइए स्थानीय लोगों से जानेंगे आखिर क्यों छोड़ के फरार होते हैं। तो जानते हैं, देखिए एक बाबा है यहाँ पे लाठी लेकर के खड़े हैं शायद गर्मी में, क्योंकि इनको पता है कि आज ये पंखा में बैठते, लेकिन ये तपतपाते हुए धूप में आज यहाँ पे खड़े हैं पेड़ के नीचे। और सर है देख सकते हैं यहाँ पे, तो जानेंगे सर आपका नाम क्या है?
विकेश कुमार सिंह।
अच्छा सर, आज इस कहीं ना कहीं आप एक तपतपाते हुए गर्मी में आप यहाँ पेड़ के नीचे बैठे हुए हैं, आपको लोगों का लाइन तो नहीं होगा आज, बिजली नहीं होगा, क्या हुआ था आखिर ये चोर इसको क्यों छोड़ के फरार हो जाते, क्यों इसको ले नहीं जा पाते, चोरी करने आते हैं?
नहीं कटा हुआ है। ये तूफान आया था रात में, तूफान के बाद जो था ये चोरी कर रहा था। तो मेरे भाई वहाँ पे फॉर्म है मुर्गा का, वहीं से आ रहे थे, तो शायद उसको देख के ये छोड़ के भाग गया।
हम्म। हम्म। अच्छा, उनको लगा कि कोई स्थानीय लोग आ रहे हैं बाइक से, तो उनको देखते ही, लाइट को देखते ही छोड़ करके भाग जाते हैं।
भाग गया यहाँ से।
अच्छा, ये जो है कि यहाँ पे सुनने में आया कि दो दो ट्रांसफार्मर के तेल निकाल लिया गया है।
हाँ, यहाँ पे तो है एक सुने आगे पुला है, वहाँ पुला के पास भी
एक ही मतलब एक ही रात में दोनों जगह चोरी हुआ है।
दोनों जगह हुआ।
तो चोर चोरी तो किया लेकिन उनको सक्सेसफुल मुहिम उसका सक्सेसफुल नहीं हुआ, नहीं ले जा पाया, उसको छोड़ करके भाग जाते हैं।
हाँ, ले नहीं जा पाए, छोड़ के भाग।
तो देखिए आपका घर इस, इस इसमें कितना यहाँ से कितना दूरी पे है?
बस मेरे घर के आगे में ही है।
आपका घर के आगे में ही है। ये कितने बजे रात का, का लगभग बात होगा?
ये तो हम देखे तो भाई साहब तीन बजे रात में लेकिन कब किया ये तो नहीं देखा कोई सब तो सोया हुआ था।
हम्म। अच्छा, सोए हुए टाइम में मतलब चोर ने चोरी करने का प्रयास किया, आप आपके घर के आगे में तो नहीं देख पाए।
नहीं नहीं देखा।
अच्छा, सबसे अभी कहीं ना कहीं कठिनाई आपको जूझना पड़ रहा है यहाँ का स्थानीय सभी लोगों को, जो कि इसके ट्रांसफार्मर जितना मीटर होगा उनको, क्योंकि लाइट अभी नहीं होगा, रात से कहीं ना कहीं लाइट भा, भागे हुए हैं और उसके बाद जो है कि आप लोगों का गर्मी भी लग रहा होगा, तब तक धूप है।
हाँ। हाँ तो लग रहा है।
अभी यहाँ का क्या आस्था, आप यहाँ का कोई भी बिजली विभाग का टीम आए यहाँ पर?
नहीं सुबह में फ़ोन किए थे लाइनमैन को तो आया था देखा और उसके बाद वो जहाँ जहाँ भी फ़ोन किया हो लेकिन अभी तो उसके बाद तो कोई नहीं आया।
हम्म। ओ, आप लोगों तो अभी परेशान होंगे कि बिजली होना चाहिए।
जी वो तो है।
आप देखिए परेशानी देखिए, चोर को ये पता नहीं है कि हम अपना खुद के संपत्ति को चोरी कर रहे हैं। ये किसी सरकार का नहीं है, ये आप ही का संपत्ति है जो आप जिनसे आपको फायदा होता है। अगर सरकारी कोई भी संपत्ति को अगर चुरा रहे हैं तो आपका ही संपत्ति है, जो आपकी टैक्स के रूप में आपसे लिया जाता है, उन्हीं चीज़ों को सरकार देते हैं। तो आप लोग सं, सरकारी संपत्ति को चोरी तो नहीं कर रहे हैं, लेकिन अपना खुद का संपत्ति को चोरी करते हैं। इस चीज़ को आपको जानकारी होना चाहिए, क्योंकि आप ही सरकारी संपत्ति चोरी करने के बाद अगर पकड़ा जाते हैं तो आप सोच सकते हैं कितना बड़ा सजा हो सकता है, क्योंकि वो आपका खुद का प्रॉपर्टी अकेला का नहीं है, ये सारे बिहार का, पूरा राज्य का, पूरा देश का संपत्ति है। सब इंसान का, जितना भी यहाँ भारत का लोग है, सबका संपत्ति है। तो आप इसको आपको सोचना चाहिए था। तो इनसे जानेंगे सर, आपका क्या नाम हुआ?
मेरा नाम विजय कुमार सिंह।
सर यहाँ का जो सुनने वाला आप देख रहे हैं किस प्रकार से यहाँ का जो चोर है इस तेल को, सर, बिजली का तेल को चोरी करने का आ, काम कर रहे हैं। इसमें आप लोगों को सर देखिए पता लगा कि आखिर कहाँ चोर कहाँ का होगा?
वो तो नहीं देखा सकेंगे चोर रात में आया चोरी करने सुबह में सो के उठते हैं तब देखे मालूम हुआ कि ऐसे ऐसे बात हुआ है। हम लोग आए देखने के लिए देखे सही में देखा हुआ है।
हम्म, हम्म, जी।
आप भी देख रहे हैं हम लोग भी देखे हैं।
अच्छा, यहाँ पे इस पे जो है कि अभी तो यहाँ जितना भी लोग होंगे सब परेशान होंगे जब
परेशान है गर्मी से परेशान है मोबाइल डिस्चार्ज है मोबाइल चार्ज के लिए वो प्रॉब्लम है बिजली पंखा भी बंद है ये सब प्रॉब्लम है।
जी। जी। सबसे बड़ी बात क्या होते हैं कि आप बिजली के बगैर मतलब आप लाइट के, हाँ लाइट अगर आपको पंखा नहीं चले वो चल सकता है, लेकिन मोबाइल कम से कम फोन चार्ज होना चाहिए।
चार्ज होना चाहिए।
अगर फोन चार्ज हो तो सब कुछ खत्म।
सब डिस्चार्ज हो गया है दिक्कत प्रॉब्लम परेशानी हो गया है।
हम्म हम्म।
परेशानी चोर ने शातिर किया है हम लोग को परेशानी डाल दिया है।
अच्छा, ये जो चोरी करते हैं सर, उनको पता होना चाहिए कि सरकारी संपत्ति ये सबका है, ये अपना खुद का संपत्ति चोरी करते हैं, इनको ये पता नहीं है चीज।
तब तो चोर जाने चोर का दिमाग की बात है चोर क्या उसको करना था क्या लेना था हम तो नहीं बता सकते।
अच्छा, हमारे पीछे इसके पीछे देख सकते हैं, ये यहाँ का स्थानीय लाइनमैन है जो कि इस जो सब कुछ ये कंट्रोल करते हैं, यहाँ का सब कुछ देखते हैं। तो सर आपका क्या नाम हुआ?
राजू कुमार रजक।
अच्छा सर, आपको कब पता चला कि यहाँ का जो ट्रांसफार्मर का तेल निकाल लिया गया है?
सुबह पाँच बजे हम सोए हुए थे तो उसके बाद कॉल गया कॉल गया गंगाराम मेहता हमको फ़ोन किया।
हम्म।
फ़ोन किया तो बोला कि ट्रांसफार्मर का तेल यहाँ पता नहीं कौन निकाल लिया। तो हम वहाँ से तुरंत उठ कर के आए।
हम्म।
वहाँ आए तो देखे एक ड्राम वहाँ पे भी रखा हुआ है।
हम्म।
जहाँ जिस तरह यहाँ जो पाइप लगा करके निकाले उस तरह वहाँ भी पाइप लगा हुआ है। वहाँ भी अभी तक भी ड्राम रखा हुआ है वहाँ पर।
अच्छा क्या लग रहा है कि अगर दोनों जगह लगा हुआ है तो दोनों जगह ही मतलब चोर होगा, यहाँ के भी कुछ वहाँ भी होगा, दोनों तरफ निकालने का प्रयास कर रहा होगा। ये एक आदमी का काम नहीं है, क्योंकि वो जो ड्राम है अकेला एक आदमी नहीं उठा पाएंगे।
ज़रूर।
वहाँ पे लग जैसे लग रहा है कि तो कम से कम दो या तीन आदमी उसको उठा पाएंगे, इतना भारी है, तो ज़्यादा संख्या में चोर आए होंगे।
बात सही है। हाँ। ज़्यादा एक एक आदमी तो कभी भी नहीं उसको उठा सकते हैं।
अच्छा, बहुत जगह आप जब इसका आप आ, ये आरोप ये लगता है कि बिजली विभाग का जो कुछ मिस्त्री है उनके आ, हेल्प से चोरी होता है, इनको आप कैसे नज, किस नज़र से देखते हैं? ऐसा तो मतलब आरोप लगता है, तो आप क्या कहिएगा इस पर, क्या आप बता सकते हैं?
देखिए पब्लिक को तो पब्लिक तो कुछ भी बोल सकते हैं, ठीक है।
हम्म।
और पब्लिक से ज़्यादा हम लोग रिस्पेक्ट लेते हैं इसलिए कि हम खुद जानते हैं इस चीज़ को, बिजली को चलाना किस तरह कठिनाई होता है।
जी।
और दूसरी बात यह है कि हम यहाँ से सुबह से हमको इतना कॉल आ रहा है, इतना कॉल आ रहा है कि हम परेशान खुद हैं।
जी। हम्म।
हम तो नहीं जान हम तो ये हमेशा सोचते रहते हैं कि हमारा लाइट जो है हमेशा पब्लिक को मिले,
पब्लिक को मिले, हम हम पब्लिक परेशान ना हो, उसके साथ साथ हम भी परेशान ना हो।
हम भी परेशान नहीं होंगे।
हम्म।
तो
अच्छा, और दूसरी बात है कि अभी तक मैं बिजली विभाग के जो बड़े पदाधिकारी उसको कोई खबर किए हैं, उनको कुछ उसकी तरफ से आश्वासन मिला इन लोगों को?
हम फ़ोन कर दिए सुबह जिस टाइम हम वहाँ पहुँचे ना उसी टाइम हम फ़ोन कर दिए कि सर ऐसा ऐसा बात है।
हम्म। हम्म।
तो बोला ठीक है वहाँ पता कीजिए, उसके बाद आवेदन बना करके दीजिए, थाना एफ I R करेंगे।
हम्म। अच्छा। अच्छा, ये तो एफआईआर होगा, उसके बाद मतलब इस इन लोगों का लाइन कब तक में चालू हो सकता है, यहाँ जो परेशान है यहाँ का पब्लिक?
कब तक होगा, इसमें तेल डलाएगा तो चालू हो जाएगा।
अच्छा, तेल डलेगा उसके बाद चालू हो सकता है। तो चलिए देखिए, ये कहीं ना कहीं ये जो हमारे बिहार में अक्सर ये घटना घटित होते रहते हैं और ट्रांसफार्मर के तेल निकाल लिया जाता है। जैसे कि आप देखते हैं अररिया, सुपौल, पूर्णिया, हर जगह, ये एक जगह की बात नहीं है। और कहीं ना कहीं इस चीज़ों पे निगरानी रखा जाना चाहिए, क्योंकि अगर ये जो प्रतिदिन अगर चोरी बढ़ते जा रहा है ट्रांसफार्मर को लेकर के, तो इन पर निगरानी भी होना चाहिए। हमको ऐसा लग रहा है सरकार को इनको पहरेदारी के लिए यहाँ पर चौकीदार देना पड़ जाए, ऐसा समय अगर सिचुएशन होगा तो लगातार इस प्रकार की घटना घट रहे हैं। तो हमको लग रहा है यहाँ पे कहीं ना कहीं चौकीदार को रखना पड़ेगा ताकि इस प्रकार से घट ट्रांसफार्मर के पास इस तरह से घटना घटित ना हो। आ, हम जिस प्रकार से मेरा कुछ स्थानीय जो पत्रकार हैं, लोगों जो बहुत सारे हमारा मित्र है जो कहीं ना कहीं सहयोगी है, वो अक्सर ये खबर चला रहे हैं कि हर जगह ट्रांसफार्मर का चोरी हो रहा है। तो कहीं ना कहीं इस चीज़ को देखना चाहिए और सरकार से गुहार लगाते हैं कि इस चीज़ों की निगरानी रखा जाए। आप लोग अगर इस तरह की घटना घटित हो रहा है आपके क्षेत्र में, आपकी जगह में, तो आप लोग कमेंट बॉक्स में अपना अपना प्रतिक्रिया जरूर दीजिए और आगे इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि ऐसा घटना दोबारा न घटे। तब तक के लिए बने रहें Ham Tak न्यूज़, Ham Tak Express. जय हिंद, जय भारत।